नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपका जी आर एल न्यूज में शहर की खबरे देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद उल्लास नगर पाच राशनकार आफिस रोड एक था मिनेर्वा अपार्टमेंट क्या ठीकेदार पाग गया इसलिए इतना समय लग रहा है देमोलेशन होने में क्या विकास डाक ने आयुक साहिप को पता नहीं है मिनेर्वा अपार्टमेंट का देमोलेशन हो रहा है क्या एक स लगेगा डेमोलेशन होने में बिली जानकारी के अनुसर पताया गया चार दिन काम बंद रहता है फिर दो दिन डेमोलेशन का काम चालू होता है जिस दिन डेमोलेशन चालू होता है उस दिन मेंट रोट एक साइट से बंद करते है और पहले ही रोट शोटा होने के वज़े से पूरा दिन ट्रेफिक होती है और आम जंता परिशन क्या पूर्वर नगर सेवक नेंद में है जंता परिशन मिनेरवा अपर्णमेंट को तोरने का कॉंट्रेक्ट तीन से चार मेने पहले एक ठिकेदार को दिया गया है जो अभी तक बिल्डिंग नहीं टोट पाया है और जो तोरू कारवाई चालू है उसका मलवा पास के नाले में गिर गया है अब ठिकेदार को वो मलवा उटाने का टाइम नहीं है या जैसी भी मशिन बुलाने का पैसा नहीं है उस वज़े से पास के नाले का पानी में रोड पे आ रहा है और इस कारण आने जाने वाले टू विलर का एक्सिटन हो रहा है बुज़ूर्ग लोगों और लेडिस की गाड़ी स्लिप हो रही है अब उसका जिमेदार कौन? क्या ये ठिकेदार? कोई बड़ा हाथसा होने का इंतचार कर रहा है? क्या पूर्वर नगट सेवक को वो पानी रास्ते पे नहीं दिखता है? क्या पूर्वर नगट सेवक को सिर्फ पैसे कहां से आते है? वो काम दिखता है? जनता की परेशानी नहीं दिखती है? क्या चुनाओ की समय वोट मांगने आते है क्या आने वाले चुनाओ में ऐसे पूर्वर नगर से वक फिर से चुन कर आएंगे क्या आने आते है